स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel freedom affective study में। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा5 गणित कितना सीखा दो भाग एक। इसका हम लोग भाग एक पढ़ेंगे और आज ही स्टार्ट कर रहे हैं कितना सीखा दो, ठीक है ना। हम एक एक सवाल बताएंगे, कोई भी सवाल छोड़ के नहीं जाएंगे, सभी बच्चे इसको ध्यान से देखेंगे, ठीक है ना। जो बच्चे पाँच में पढ़ते हैं वो सारे के सारे सवाल मैथ को हम कंप्लीट करा देंगे, देख लेंगे। और नवोदय के लिए जो भी तैयारी करना चाहते हैं वो जाकर नवोदय पढ़ाने लगा हूँ, वहाँ पर जाकर के वीडियो देखें अपना, ठीक है। मैं पहला अभ्यास चेंज करा चुका हूँ, उसको पहले देख के ख़त्म करिए और आप लोगों का कमेंट जिस हिसाब से आएगा उस हिसाब से फिर मैं आगे पढ़ाना स्टार्ट करूँगा, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ पहला सवाल कि पाँच तीन और पाँच तीन जीरो तथा छः से बनने वाली चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बताओ, जबकि कोई अंक दोहराया नहीं जाता है, तो दोनों संख्याओं का अंतर कितना होगा, ठीक है ना। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे चार अंकों की, मतलब लिखेंगे कि पाँच, ठीक है ना, तीन, जीरो तथा छः तथा यहाँ पर हो जाएगा हमारा कितना, छः से बनने वाली बनने वाली वाली चार अंकों की चार अंकों की अंकों की सबसे बड़ी सबसे बड़ी संख्या बड़ी संख्या। अब सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, देखिए इनसे बनने वाली तो सबसे बड़ी बोला है तो सबसे बड़ा संख्या क्या है इसमें छः, उसके बड़ा उससे छोटा क्या हमारा पाँच, उसके बाद तीन, यहाँ पे हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा उससे बड़ी संख्या हो जाएगी सबसे। अब लिखेंगे वही चीज़ सेम से पाँच तीन जीरो तथा छः से छः से बनने वाली बनने ठीक ना वाली चार अंकों की चार अंकों की सबसे छोटी संख्या सबसे ठीक ना सबसे छोटी संख्या छोटी संख्या। तो सबसे छोटी संख्या क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम लोग छोटा नंबर इसमें क्या है तीन, तो तीन को लिखेंगे, उसके बाद क्या हो जाएगा जीरो। पहले जीरो को नहीं लिखेंगे, अगर जीरो को लिख देंगे तो आगे जो जीरो होता है उसका कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है ना, इसलिए जीरो को बाद में लिखेंगे जब एक छोटी संख्या लिख लेंगे उसके बाद, ठीक है। तो तीन इसमें सबसे छोटा है संख्या के रूप में, तो तीन को लिखेंगे, फिर जीरो, फिर पाँच, फिर यहाँ पर जाएगा छः, ठीक है ना। अब लिखेंगे दोनों संख्याओं का अंतर, यहाँ पर जाएगा क्या चाहिए हमारा, दोनों संख्याओं का अंतर, संख्याओं का अंतर पूछा है, हम लोग अंतर बता देंगे, अंतर इक्वल टू, अब अंतर निकाल देंगे छः पाँच तीन जीरो, यहाँ पर जाएगा छः पाँच जीरो तीन और अंतर कर लेंगे, घटा लेंगे, यहाँ पर जाएगा हासिल देगा दस, दस में से यहाँ पे छः गया कितना बचेगा हमारा चार, यहाँ बच गया दो, मतलब हासिल देगा तो बारह, बारह में से पाँच गया कितना बचेगा हमारा सात, यहाँ बच गया चार और चार में से जीरो जाएगा तो कितना बचेगा चार, और यहाँ बच गया हमारा कितना, ये तो रहेगा छः, छः में से तीन गया क्या हो जाएगा हमारा तीन, तो आंसर कितना हो जाएगा हमारा तीन चार सात चार, यही किसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर। तो इस तरीके से इसको पहले सवाल को करना था। मैं फिर से बताऊंगा कि जो बच्चे नवोदय की तैयारी करना चाहते हैं वो बच्चे जा कर के वो नवोदय का एक प्लेलिस्ट है उसमें जा कर के देखेंगे, संख्या पद्धति पढ़ा चुका हूँ, वहाँ पे जा कर के अपना सवाल देख सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम इसके आगे के सवाल को देखते हैं, दूसरे सवाल को। दूसरा हमारा सवाल दिया हुआ है कि 10 लाख में कितना घटाया जाए कि इतना प्राप्त हो जाए, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि 10 लाख, ठीक ना, कि लिख 10 लाख मतलब लिख देंगे, उसी में से इसको घटा देंगे, जो प्राप्त होगा वही क्या हो जाएगा हमारा, उतना हम लोगों को मतलब कि वो जोड़ने पर क्या हो जाएगा या फिर घटाने पर ये प्राप्त होगा, ठीक है ना। तो लिखेंगे कि क संख्या 10 लाख बराबर, यहाँ पे लिखेंगे 10 लाख, ठीक है ना, दस दस लाख लाख अंकों में अंकों में 10 लाख अंकों में यहाँ पे 10 लिख के और क्या जीरो होगा, पाँच जीरो होते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच जीरो हो गए, ये 10 लाख हो गया, ठीक ना, क्योंकि लाख में कितने जीरो होते हैं, पाँच, और जितना लाख की बात कर रहा हूँ उतना को पहले लिख देंगे। तो 10 लाख की बात किया था तो 10 पहले लिख लिए और लाख में पाँच जीरो होता है तो पाँच जीरो लगा दिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप काउंट भी कर सकते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा 10 लाख। उसके बाद देख लीजिए इसमें से क्या घटाना है, तो लिखेंगे कि संख्या घटाने पर, यहाँ पे लिखेंगे संख्या, संख्या घटाने पर, घटाने घटाने पर, तो संख्या को क्या कर देंगे हम लोग, घटा देंगे। तो यहाँ पे देखिए नाइन है, पीछे से लिखना स्टार्ट करेंगे, आगे से नहीं तो कि गलती हो सकता है, ठीक ना। तो नाइन हो जाएगा, फिर आठ, एट हो जाएगा, फिर एट के बाद फोर है तो फोर, फोर के बाद सिक्स, सिक्स के बाद सेवन, सेवन के बाद टू। देखिए अगर इधर से लिखते हैं तो दो के, एक के पास हो जाता है, इसलिए इसको नहीं ऐसा लिखना होता, फिर घटा लेंगे। तो यहाँ पे एक हासिल दे देगा इसको, इसके पास कुछ नहीं है ना, देखिए घटाने का तरीका समझिएगा, इसके पास क्या है जीरो, जीरो में से नौ नहीं जाएगा तो ये इसके पास जाएगा, इसके पास भी कुछ नहीं तो ये इसके पास जाएगा, ये इसके पास जाएगा, ये इसके पास जाएगा, लास्ट में सब इसके पास जाएंगे। और ये इसको दे देगा दस, लेकिन ये दस है ना तो ये इसको दे देगा तो यहाँ नौ हो जाएगा, यहाँ पे दस हो जाएगा। फिर ये इसको उठा के इसको दे देगा तो यहाँ पे नौ हो जाएगा, यहाँ पे दस हो जाएगा। इसी तरीके से करते करते जाएंगे तो सबके पास नौ हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा दस, तो दस में से नौ गया कितना बचेगा हमारा एक। लेकिन अब इसके पास क्या था नौ, नौ में से आठ गया कितना बचेगा हमारा एक। अब नौ में से चार गया कितना बचेगा पाँच, नौ में से छः गया कितना बचेगा तीन, नौ में से सात गया कितना बचेगा हमारा दो, नौ में से दो गया कितना बचेगा हमारा सात। तो इस तरीके से हमारा आ जाएगा सात लाख तेईस हजार पाँच सौ ग्यारह। इस यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। तो लिख सकते हैं हम लोग क्या चीज बोला है, जो बचा बोला है उस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। बोला कि दस लाख में कितना घटाएं, तो दस लाख में से यहाँ पे लिखेंगे दस लाख में से, ठीक है ना, यहाँ पे लिख लीजिएगा, दूसरे पेन से रेड का यूज कर ले रहा हूँ मैं। दस लाख में से, ठीक है ना, दस लाख, ठीक है ना, में से, ठीक है ना, सात लाख, ठीक है ना, तेईस हजार पाँच सौ ग्यारह घटाने पर, ठीक ना, घटाएं तो, घटाएं तो क्या हो जाएगा हमारा दो सात छः चार आठ और नौ प्राप्त होगा, ठीक है, प्राप्त होगा, ठीक है, इस तरीके से लिख लीजिएगा यहाँ पे होगा। तो ये, लेकिन मेन आंसर क्या होगा इसका, तो आंसर आपका ये हो जाएगा, यही इसको घटाना है, ठीक है ना, तो ये इसका क्या हो जाएगा आंसर। इस तरीके से ये आपका दूसरा सवाल हुआ खत्म। अब हम लोग आते हैं इसके नेक्स्ट सवाल, तीसरे सवाल पर। तीसरा सवाल दिया हुआ है कि रमन के पास पच्चीस हजार रुपये थे, इसमें से वो एक टेलीविजन नौ हजार छह सौ रुपये का खरीदा और शेष जितना बचता है, मतलब नौ हजार छह सौ खरीदने में से इतने में से जितना बचता है उसका ग्यारह ट्रांजिस्टर खरीद लेता है, ग्यारह ट्रांजिस्टर खरीद दे तो प्रत्येक ट्रांजिस्टर का मूल्य बताना है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि रमन के पास कुल रुपए बराबर, रमन के पास कुल रुपए हैं बराबर, यहाँ पर जगह रमन के पास, के पास दिख रहा है आप लोगों को, सही से दिख रहा है ना, रमन के पास कुल रुपए हैं बराबर, कुल रुपया है, रुपया बराबर पच्चीस हजार, पच्चीस हजार, ठीक है ना। टेलीविजन खरीदा बराबर, यहाँ पर लिखेंगे कि रमन ने टेलीविजन खरीदा बराबर, ठीक है ना, रमन ने टेलीविजन खरीदा, टेलीविजन, टेलीविजन खरीदा, ठीक ना, यहाँ पर जाएगा खरीदा, खरीदा बराबर, यहाँ पर जाएगा हमारा कितना नौ हजार छह सौ रुपये में, ठीक ना। तो रमन के पास शेष रुपया बचा बराबर, यहाँ पर जाएगा रमन के पास शेष रुपया बचा, शेष बचा, बचा बराबर, अब शेष कितना बचा उसको घटा लेंगे पता चल जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा कितना हमारा जीरो, ये भी क्या हो जाएगा जीरो, ये इससे हासिल देगा दस, दस में से छह कितना हो जाएगा चार, यहाँ बच गया चार, एक हासिल देगा तो कितना हो जाएगा चौदह, चौदह में से अगर नौ गया कितना बचेगा हमारा पाँच, और यहाँ पे एक बचा है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एक। तो इस तरीके से यहाँ पे बच गया पंद्रह हजार चार सौ रुपये, ठीक है ना, उसके पास शेष बच गया पंद्रह हजार चार सौ रुपये। लेकिन बताना है कि शेष का उसने ग्यारह ट्रांजिस्टर खरीदा, ठीक ना, तो लिखेंगे कि ग्यारह ट्रांजिस्टर का मूल्य बराबर, क्योंकि ये ग्यारह ट्रांजिस्टर का मूल्य है, ये पूरा ग्यारह ट्रांजिस्टर कितने में खरीद ले, इतने रुपए में, तो लिख देंगे कि ग्यारह ट्रांजिस्टर को खरीदने में लगा रुपया बराबर, यहाँ पे लिखेंगे ग्यारह, ठीक ना, ट्रांजिस्टर को, ठीक है, ट्रांजिस्टर जिस्टर को खरीदा बराबर, खरीदा, खरीदा बराबर पंद्रह हजार चार सौ रुपये में, पंद्रह हजार चार सौ रुपये में, ठीक ना। तो एक ट्रांजिस्टर का मूल्य बराबर, एक क्या हो जाएगा हमारा ट्रांजिस्टर का मूल्य, ट्रांजिस्टर का मूल्य, मूल्य बराबर यहाँ पे कितना हो जाएगा पंद्रह हजार चार सौ और भागे कितना हो जाएगा हमारा ग्यारह। आप डायरेक्ट कहीं भी बाहर भी भाग करके इधर साइड में कहीं भाग दे करके निकाल दीजिएगा, जो आएगा वही क्या हो जाएगा आंसर। हम ऐसे दे देते हैं, ग्यारह एकम ग्यारह हो जाएगा, फिर यहाँ पे ग्यारह चौक चौवालीस हो जाएगा और डबल जीरो, मतलब चौदह सौ रुपये एक ट्रांजिस्टर का मूल्य हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि एक ट्रांजिस्टर का मूल्य बराबर चौदह सौ रुपये, या फिर प्रत्येक ट्रांजिस्टर का इस तरीके से लिख सकते हैं कि अतः प्रत्येक ट्रांजिस्टर का, प्रत्येक, ठीक ना, ट्रांजिस्टर का मूल्य, ट्रांजिस्टर का मूल्य का मूल्य चौदह सौ रुपया होगा, चौदह सौ रुपया होगा, ठीक है। इस तरीके से आपको इसको करना था। अब हम लोग आते हैं इसके
यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।
अगले सवाल पर। चौथा सवाल हमारा दिया हुआ है कि सरिता ने भाग का एक प्रश्न हल करके बताया कि, ठीक ना, उसका भागफल शेषफल का छह गुना है तथा भाजक, ठीक है, भागफल का दस गुना है। यदि शेषफल चौदह है तो भाज्य बताना है। तो हम लोग का भाज्य का क्या होता है, फार्मूला होता है। तो फार्मूला भाज्य के लिए याद रखिएगा फार्मूला, ठीक है ना, कि भाज्य बराबर, ठीक है ना, भाज्य बराबर क्या होता है हमारा भाजक, ठीक है ना, भाजक गुणे भागफल, भागफल, भागफल प्लस शेषफल, प्लस क्या होता है हमारा शेषफल, शेषफल। ये बात ध्यान में एकदम रखना पड़ेगा, ये फार्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, इसको एकदम मतलब कि याद ही रखेंगे तभी ऐसा सवाल आएगा। और कक्षा पाँच में पढ़ते हैं, चाहे आगे के भी सवाल के लिए ये आपको याद रखना पड़ेगा। ऐसे बहुत सारे सवाल आपको आ सकते हैं नवोदय में, ठीक है ना, इस पे एक दो सवाल आ सकते हैं या फिर एक सवाल आ सकता है, इसलिए आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये फॉर्मूला हो गया। अब देखिए जो जो पता है ना आप उसको बारीकी से इसको लिखिएगा, ठीक है ना। जैसे हम लोगों को क्या पता है, शेषफल पता है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है शेषफल, तो यहाँ पे लिखेंगे शेषफल, शेषफल बराबर दिया हुआ हमारा चौदह, दिया हुआ चौदह, चौदह लिख देंगे। अब सवाल को पढ़ना स्टार्ट करिए। जरूरत क्या, हमको शेषफल मिल गया, अब हमको भाजक निकालना है या भागफल निकालना है। तो पहले भाजक को देखिए क्या लिखा हुआ है हमारा, क्या चीज में, कि भागफल शेषफल का छह गुना है। तो जो भागफल दिया हुआ वो शेषफल का छह गुना है। तो यहाँ पे लिखेंगे कि भागफल बराबर भागफल, भागफल, ठीक है ना, भागफल बराबर शेषफल गुणे छह, ठीक है ना। यहाँ पर हो जाएगा कितना हमारा शेषफल गुणे छह। अब यहाँ पे शेषफल कितना हमारा चौदह और छह का गुणा कर देंगे तो हमारा भागफल आ जाएगा। तो भागफल क्या हो जाएगा हमारा, भागफल बराबर यहाँ पर हो जाएगा चौदह छह चौरासी, यहाँ पर हो जाएगा चौरासी। बात समझ में आ गया, ये आपका भागफल पता चल गया। अब अगला एक चीज और भी ज्ञात करना है, हमें भागफल पता चल गया, शेषफल पता चल गया, अब भाजक ज्ञात करना होगा तभी तो भाज्य निकलेगा। तो हम लोग अब भाजक निकालेंगे। तो आगे में पढ़िएगा थोड़ा सा और आगे, तो यहाँ पे लिखा है कि भाजक जो है वो भागफल का दस गुना है, ठीक है, यही बोला है ना कि दस गुना है। तो यहाँ पे लिखेंगे कि भाजक बराबर, यहाँ पे हो जाएगा भाजक, भाजक, भाजक बराबर यहाँ पे हो जाएगा भागफल गुणे दस, भागफल गुणे दस, क्योंकि भागफल का दस गुना है। अब हमारा भागफल क्या है, चौरासी है, चौरासी है, तो गुणे इसमें क्या कर देंगे, दस का गुणा कर देंगे तो हम लोग का भाजक निकल के आ जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा भाजक, ठीक है ना, भाजक, भाजक बराबर आठ सौ चालीस। अब आपका ये भी निकल करके आ गया, देखिएगा अंडरलाइन कर लीजिएगा, ये आपका भागफल भी पता चल गया और शेषफल तो आपको पता है ही, ठीक है। तो इस तरीके से ये तीनों आपको पता चल गया। अब हम लोग सूत्र पे इसको रख लेंगे, तो देखिए अब सूत्र पे यहाँ पे रख लेते हैं, आपको आराम से निकल जाएगा। तो भाज्य बराबर, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग क्या चीज, भाज्य, ठीक है ना, भाज्य बराबर भाग भाजक, यहाँ पर हो जाएगा भाजक, ठीक है ना, मैं सूत्र लिख दे रहा हूँ एक बार उसे, भाजक, भाजक गुणे भागफल, भागफल, ठीक है ना, प्लस शेषफल, प्लस क्या हो जाएगा हमारा शेषफल, शेषफल, ठीक है, ये हमारा हो गया। अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा भाजक, भाजक हमारा जो दिया वो उसको लिखिए, भाजक कितना दिया 840, तो यहाँ पे हो जाएगा 840 गुणे भागफल कितना दिया तो भागफल दिया हुआ चौरासी, तो यहाँ पे कर लेंगे कितना हमारा चौरासी प्लस शेषफल, तो प्लस क्या हो जाएगा हमारा शेषफल, शेषफल कितना दिया हमारा चौदह, तो चौदह कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं किसी चीज में गुणा करते हैं, तो हम लोग सबसे पहले गुणा को करेंगे। तो यहाँ पे देखिए चौरासी में चौरासी का गुणा करेंगे, तो चौरासी में चौरासी में आपका साइड में गुणा कर लीजिएगा, हम यहीं पे कर देना है। तो यहाँ पे जाएगा हमारा जीरो, चार में चार को गुणा करेंगे, चार चौके सोलह को छह हासिल कितना हो जाएगा हमारा एक। अब देखिए चार अठे बत्तीस, बत्तीस दूना के चौंसठ, चौंसठ एक पैंसठ को पाँच हासिल कितना हो जाएगा छः, आठ आठ एक चौंसठ और छः कितना हो जाएगा हमारा सत्तर। ये आ गया हमारे इसमें, इसको गुणा करने पर इतना आएगा। आप गुणा करके देख लीजिएगा साइड में, ठीक है ना, जैसे गुणा हमने बताया अभी गुणा भाग पढ़ाया है तो गुणा भाग सिखा दिए होंगे, तो आप लोग कर लीजिएगा। प्लस चौदह है तो प्लस चौदह कर लेंगे। अब हम लोग का निकल करके आ जा रहा है भाज्य, भाज्य बराबर, भाज्य बराबर क्या आ जा रहा है, इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पे देखिए जीरो में चार जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारा चार, यहाँ पे छह में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारा सात, और ये हो जाएगा पाँच और जीरो यहाँ पे सात, और यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। तो इस तरीके से इसको आपको निकालना था, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखेंगे आपका आंसर निकल करके आ जाएगा। आप आंसर एक बार मिला लीजिएगा फिर से, ठीक है, और देख लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में अगला सवाल देखेंगे। धन्यवाद।